Facts about Canterbury Tales by Chaucer. तो आज हम बात करने वाले हैं चौसर के Canterbury Tales के बारे में। जो चौसर हैं वो फादर ऑफ इंग्लिश लिटरेचर हैं और उनका जो यह वर्क है Canterbury Tales वो बहुत ही फेमस है और हर एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो इसलिए ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी राइटर बन जाता है जिसके बारे बारे में हम पढ़ें और इसलिए इनके जो फेमस वर्क्स हैं वो भी हमें कवर करने होंगे। तो Canterbury Tales तो सभी को पता है, यह हमारे मास्टर्स में भी कराया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते हैं। जो Canterbury Tales है चौसर के द्वारा लिखा गया वर्क, यह 1388 में लिखा गया था, लिखना शुरू किया गया था और इसमें लगभग 17,000 लाइन्स हैं। और इस जो यह Canterbury Tales है हम इसमें देखते हैं कि एक होस्ट होता है जिसका नाम होता है हैरी बेले। वो सब कहाँ जा रहे हैं, मतलब इसमें ना थर्टी कहीं पर लिखा हुआ थर्टी, कहीं पर थर्टी वन, जो ये कैरेक्टर्स होते हैं वो ना थॉमस आ बेकेट की श्राइन पर जा रहे हैं जो बहुत फेमस श्राइन है। और जब वो सब जा रहे हैं तो वो टबार्ड इन में रुकते हैं और इसके होस्ट बनते हैं हैरी बेले। और जो ये सभी कैरेक्टर्स होते हैं, हैरी बेली सजेस्ट करता है सबको कि हम चार स्टोरी जाते समय और चार आते समय सुनाएंगे और जिसकी स्टोरी बेस्ट होगी उसे बहुत ही अच्छा डिनर दिला खिलाया जाएगा। और जो ये सभी कैरेक्टर्स होते हैं, हर एक कैरेक्टर अलग-अलग क्वालिटी लिए हुए है और जो उस समय का समाज है उनको रिप्रेजेंट करता है। और जो यह वर्क है Canterbury Tales, यह एक फ्रेम नैरेटिव स्टोरी है। Canterbury Tales की जो शुरुआत होती है, शुरुआती लाइन में हम एक मंथ का जिक्र देखते हैं, वह मंथ है अप्रैल। अप्रैल मंथ से शुरू होती है और इसके साथ ही जो ओपनिंग स्टोरी होती है वह होती है नाइट्स की। नाइट जो है शिवेलरी और कर्टसी को रिप्रेजेंट करता है। और इसी के साथ ही जो 23 कैरेक्टर्स होते हैं जो स्टोरी सुनाते हैं और वो 23 कैरेक्टर्स 24 स्टोरी सुनाते हैं, मतलब 23 कैरेक्टर हैं और 24 स्टोरी सुनाते हैं, क्योंकि जो चौसर हैं जब स्टोरी सुनाते हैं तो उनको होस्ट के द्वारा रोक दिया गया था और उन्हें दोबारा दूसरी स्टोरी शुरू करने के लिए कहा गया था। इसी वजह से 24 स्टोरी है 23 राइटर्स के द्वारा। जो पहली स्टोरी चौसर सुनाते हैं वो होती है टेल ऑफ थोपस, जिसको रोक दिया जाता है होस्ट के द्वारा। और फिर वो दूसरी स्टोरी सुनाते हैं टेल ऑफ मेलिबी, जो कि प्रोज वर्क है और जो सबके द्वारा उसे प्रेज किया जाता है।